साथियों, PhadO OnlinE पर आपका स्वागत है। सरकारी नौकरियों की तैयारी के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म चलिए शुरू करते हैं।
प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका PhadO OnlinE के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। तो Rajasthan Jila Darshan की सीरीज़ में हम आज समझने वाले हैं राजस्थान के एक महत्वपूर्ण ज़िले को, जिसका नाम है डीग। तो डीग को शुरू करने से पहले आप सभी विद्यार्थियों से जो चैनल पर पहली बार आए हैं, उन सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आपको आने वाली परीक्षाओं से संबंधित महत्वपूर्ण एवं उत्कृष्ट परीक्षा सामग्री समय-समय पर मिलती रहे। जैसा कि आप जानते हैं कि इस तरह से परीक्षा सामग्री उपलब्ध कराने में बहुत मेहनत लगती है और अगर आप सपोर्ट करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तो हमें उससे आपका मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम समय-समय पर आपके लिए उत्कृष्ट और बेहतरीन परीक्षा सामग्री उपलब्ध कराते रहें। तो उम्मीद करता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के जिला डीग। तो सबसे पहले देख लेते हैं डीग जिले की स्थापना कब हुई थी। तो इसकी घोषणा 17 मार्च 2023 को की गई थी और जो डीग जिले की स्थापना है वो 7 अगस्त 2023 को माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा की गई थी। इसके जो उद्घाटनकर्ता थे वो विश्वेंद्र सिंह थे, जो उस समय के पर्यटन मंत्री थे। ये जिला भरतपुर संभाग के अंतर्गत आता है। डीग जिले के जो प्रथम जिला कलेक्टर थे वो शरद मेहरा थे। डीग जिले के प्रथम पुलिस उप अधीक्षक थे, पुलिस अधीक्षक थे वो ब्रजेश ज्योति उपाध्याय थे। यहाँ पर तीन विधानसभा सीट हैं, जिसमें डीग, कुम्हेर, कामा और नगर सम्मिलित हैं। तो अगर हम बात कर लें डीग जिले की, तो इसके अंदर ये जो जिला है ये भरतपुर जिले का पुनर्गठन कर एक नया जिला डीग गठित किया गया है। तो ये पूरी तरीके से भरतपुर से निकाल कर बनाया गया जिला है, जिसका मुख्यालय डीग होगा। नवगठित डीग जिले में नौ तहसील होंगी। वो नौ तहसील हैं ये, जिसमें डीग हो गया, जनूथर हो गया, कुम्हेर, राराहा, नगर, सीकरी, कामा, जुरहरा, पहाड़ी, ये सब इसकी तहसीलें हैं। और इसके अंदर छह उपखंड रखे गए हैं, वो हैं डीग, कुम्हेर, नगर, सीकरी, कामा, पहाड़ी। किस उपखंड के अंदर कौन सी तहसील आती है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इसकी बात की जाए डीग जिले की, तो ये भरतपुर शहर से 32 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो इसकी जो मुख्य तहसील हैं उसमें क्या-क्या प्रमुख है, जैसे कामा की बात करें तो ये ब्रज क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। कामेश्वर महादेव मंदिर यहाँ पर प्रमुख है और यहाँ का दशहरा मेला प्रसिद्ध है।
डीग की बात करें तो इसका प्राचीन नाम दीर्घ था। इसे जल महलों की नगरी कहा जाता है। यहाँ पर हुरंगा नृत्य होली के अवसर पर किया जाता है, जो कि विख्यात है। उसके अलावा यहाँ पर कच्चा बाग, गुलाब बाग ये प्रसिद्ध हैं और अभी हाल ही में यहाँ पर महाराजा सूरजमल का जो पैनोरमा है उसकी घोषणा की गई है। उसके बाद जनूथर है। जनूथर अपने गणगौर मेले के लिए प्रसिद्ध है। सीकरी है, वो अपने सीकरी बाँध के लिए प्रसिद्ध है और जुरहरा है, वो रामलीला सवारी के लिए प्रसिद्ध है। तो अगर इतिहास की बात करें तो इतिहास में स्कंद पुराण में जो डीग का जो नाम है वो दीर्घ दिया हुआ है। दीर्घ का मतलब मतलब विस्तृत एवं लंबा होता है, जो बहुत विस्तृत फैला हुआ हो, इसलिए इसका नाम है वो स्कंद पुराण में दीर्घ या फिर दीर्घापुर आया है। डीग को फव्वारों की नगर और जल महलों की नगरी भी कहा जाता है, क्योंकि यह अपने जल महलों के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे फव्वारे उसके अंदर लगे हुए हैं। अगर बात करें जेम्स फर्ग्यूसन की तो उन्होंने अपनी पुस्तक history of Indian and eastern architecture में डीग के स्थापत्य को उत्कृष्ट कोटि का माना गया है। तो डीग के जो किले हैं और यहाँ पर जो जल महल हैं, उनकी जो वास्तुकला है वो वाकई बहुत उत्कृष्ट है और सभी को समतल भूमि पर बनाया गया है, इसलिए यह अपनी बेजोड़ता के लिए बहुत ही प्रसिद्ध हैं। और अगर मैं बात करूँ तो ये जयपुर के जल महलों से भी ज़्यादा उत्कृष्ट एवं बेजोड़ हैं। इसके अलावा महाराजा बदन सिंह ने डीग को अपनी राजधानी बनाया था और अपने पुत्र सूरजमल, जिन्हें जाटों का अफलातून या प्लेटो कहा जाता है, को डीग में एक विशाल दुर्ग बनाने का आदेश दिया था। डीग के जल महल काफ़ी प्रसिद्ध हैं। दो तालाबों के मध्य बने जल महल महाराजा सूरजमल द्वारा बनवाए गए थे। इनमें बने गोपाल भवन, जो कि सबसे बड़ा महल है, इसी में हरिदेव भवन, नंद भवन, केशव भवन और श्रावण भादो आदि महाराजा की ग्रीष्म ऋतुकालीन अवकाश गृह थे। तो इन महलों को मुख्यतः अपनी ग्रीष्मकालीन की छुट्टियों को व्यतीत करने के लिए डीग के जल महल बनाए गए थे। तो जैसे यहाँ पर जो भवन हैं उनको याद करने में अगर आपको दिक्कत आती है तो ज़्यादातर भवनों के नाम कृष्ण भगवान से संबंधित रखे गए हैं, जैसे गोपाल भवन हो गया, हरि हो गया, नंद भवन हो गया। तो ये कृष्ण भगवान की लीलाओं से ही संबंधित यहाँ पर इस क्षेत्र में नाम रखे गए हैं, तो आप आसानी से इनको याद रख सकते हैं। इसके अलावा उत्तरी भारत में एकमात्र पूर्णतः हिंदू शैली के जल महल डीग में ही हैं। डीग के जल महल पूर्णतः हिंदू शैली में बने हुए हैं। महाराजा बदन सिंह ने प्रीतम दास के कहने पर डीग को भरतपुर की राजधानी बनाया था। तो प्रश्न कई बार पूछ लिया जाता है किसके कहने पर, तो प्रीतम दास के कहने पर डीग को भरतपुर की राजधानी बनाया था। अपने पुत्र सूरजमल को डीग में एक विशाल दुर्ग बनाने का इन्होंने आदेश दिया था।
सवाई जय सिंह ने बदन सिंह जी को ब्रजराज की उपाधि दी थी। इसके अलावा ठाकुर बदन सिंह जाट, इनका जो गोत्र था वो सिनसिनवार गोत्र या कौम के थे कि इनके शासनकाल में कुम्हेर, डीग एवं भरतपुर के किलों का निर्माण करवाया गया था। अब बात कर लेते हैं भौगोलिक स्थिति की। तो पड़ोसी राज्य हैं वो हैं हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमाओं से डीग की जो सीमा है वो लगती है। तो ये दो राज्यों के साथ, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के साथ इसकी जो सीमा है वो लगती है। अगर पड़ोसी जिलों की बात की जाए तो पड़ोसी जिलों में यहाँ पर एक तो भरतपुर हो गया और दूसरा इसका पड़ोसी राज्य है वो अलवर हो गया। तो डीग के जो पड़ोसी जो ज़िले हैं, माफ़ कीजिए, डीग के जो पड़ोसी ज़िले हैं वो हैं अलवर और भरतपुर। अगर वनस्पति की बात करें तो यहाँ पर धोकड़ा और बेर वनस्पति अधिक पाई जाती है। मिट्टी की बात करें तो यहाँ पर जलोढ़, काली गहरी, मध्यम मृदा एवं भूरी रेतीली मिट्टी यहाँ पर मृदा पाई जाती है। नदी की बात करें तो रूपारेल नदी डीग जिले में प्रवाहित होती है। इसका जो उद्गम है वह उदयनाथ की पहाड़ियों से थानागाजी तहसील जो कि अलवर में है वहाँ से होता है। तो रूपारेल नदी का जो उद्गम है वो अलवर से होता है और इसका जो प्रवाह क्षेत्र है वो अलवर, डीग और भरतपुर इन तीनों जिलों में लगता है। रूपारेल नदी पर सीकरी बांध डीग जिले में बना हुआ है। तो डीग जिले के अंदर इस नदी पर सीकरी बांध बना हुआ है। रूपारेल नदी के किनारे ही डीग के जल महल स्थित हैं। तो डीग के जो जल महल हैं उनका जो पानी आता है वो मुख्यतः रूपारेल नदी से ही आता है। रूपारेल नदी पर भरतपुर में मोती झील है। तो भरतपुर में जो किले को चारों तरफ से घेरी हुई है तो वहाँ पर जो झील है रूपारेल नदी पर भरतपुर में ही मोती झील बनी हुई है। मोती झील का निर्माण महाराजा सूरजमल ने करवाया था। मोती झील को भरतपुर की जीवन रेखा कहा जाता है। तो मुख्य रूप से पानी की जो सप्लाई है वो इसी नदी से भरतपुर में होती है, इसलिए इसे वहाँ की जीवन रेखा कहा जाता है मोती झील को। और यह झील नील हरित शैवालों के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर इस झील में मुख्यतः नील हरित शैवाल यहाँ के प्रसिद्ध हैं। रूपारेल नदी के किनारे नोह सभ्यता भरतपुर में है और ये लोहयुगीन सभ्यता है। रूपारेल की सहायक नदी कुकुंद है। ये आप ध्यान रख सकते हैं कि रूपारेल की जो सहायक नदी है वो कुकुंद है और यहाँ पर बंद बैरेठा बांध भरतपुर में बना हुआ है और इसी के अंदर जो घना पक्षी अभ्यारण्य है वो यहाँ पर बसा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर गुड़गांव नहर है, डीग जिले के जुरहरा तहसील से प्रवेश करती है और राजस्थान व हरियाणा की यह संयुक्त परियोजना है। तो अभी मैंने बताया बांध सीकरी बांध है। यह सीकरी तहसील डीग में स्थित है। इस बांध से 28 नहरें निकाली गई हैं जिनके पानी से नगर, कामा व डीग तहसीलों के बांधों को भरा जाता है।
इसके अलावा यहाँ पर कई प्रमुख बाग हैं, जिनमें से कुछ हैं डीग का कच्चा बाग। कच्चा बाग है ये अनूप सागर के पास। यहाँ के महाराजाओं ने 11 एकड़ ज़मीन में महारानी उद्यान लगवाया, जिसे कच्चा बाग भी कहते हैं। इस उद्यान की देखभाल भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग कर रहा है। इसके अलावा गुलाब बाग है। डीग कस्बे में डाक बंगले के पास एक गुलाब बाग भी है। इसे रियासत काल में गुलाब की विभिन्न किस्म के पौधे लगाने के लिए बनवाया गया था। एक प्रमुख शहर है डीग ज़िले में, वो है कामा। तो कामा के बारे में जान लेते हैं। कामा डीग ज़िले का प्रमुख तहसील है। यह नगर महाभारत काल से भी पहले अस्तित्व में था। तो डीग से लगता हुआ है कामा। तो इसका जो नाम था, इसका नाम ब्रह्मपुर था। और किंवदंतियों के अनुसार भगवान कृष्ण ने के जो नाना थे कामसेन, इन्होंने इसका नाम ब्रह्मपुर से बदलकर कामा कर दिया था। कामा से लगभग 11 किलोमीटर की दूरी पर घाटा नामक स्थान से गुर्जर प्रतिहार वंश का एक लेख मिला है और इस लेख में कहा गया है कि प्रतिहार भोजदेव ने कामेश्वर महादेव के मंदिर के लिए भूमिदान दी थी। कामा गाँव के उत्तर पूर्व कोण में क्षेत्रपाल के रूप में कामेश्वर महादेव विराजमान हैं। कामा से चौरासी खंबा मंदिर के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। इस मंदिर से भी गुर्जर प्रतिहार का शिलालेख मिला है, जिसमें प्रतिहार राजाओं की वंशावली दी गई है। एक स्तंभ पर लेख में वर्णित किया गया है कि सूरसेन वंश के दुर्गगण की पत्नी वक्षतालिका ने एक वैष्णव मंदिर बनवाया था। इस मंदिर के धर्मकुंड वही स्थान है जहाँ यक्ष ने युधिष्ठिर की परीक्षा ली थी। तो आपने महाभारत में सुनी होगी कि यक्ष द्वारा युधिष्ठिर की परीक्षा ली गई थी, तो यह वही स्थान है जिसकी बात यहाँ की गई है। कामा में तुलसी के पौधे, तो ये बहुत ध्यान है रखना है आपको कि कामा में तुलसी के पौधे काफ़ी अधिक संख्या में लगे हुए हैं, जिसकी वजह से इसको आदि वृंदावन भी कहा जाता है। तो आदि वृंदावन कामा को ही कहा जाता है तुलसी की अत्यधिक पौधों की वजह से। भादों महीने में यहाँ विशेष वन यात्रा होती है। बारिश के मौसम में यहाँ के चील महल में भी मेला लगता है, जिसे परिक्रमा मेला कहा जाता है। और कामा वन के आगे कनवारी गांव है। कण्व ऋषि ने कनवारी गांव में तपस्या करके भगवान कृष्ण के दर्शन प्राप्त किए थे। कहा जाता है कि भगवान कृष्ण तथा दाऊ बलराम को कर्ण छेदन इसी स्थान पर हुआ था। तो उनके जो कानों का जो छेदन हुआ था वो इसी स्थान पर हुआ था, ऐसी मान्यताएं हैं। और यहाँ कण्व कुंड, पनिहारी कुंड और श्री कृष्ण कुंड, ये सब दर्शनीय स्थल यहाँ पर हैं। एक और प्रमुख जो शहर है वो यहाँ पर नगर है, डीग से लगता हुआ। तो नगर में हजार नगर में सौ वर्ष पहले खुटाटों के सेठों द्वारा निर्मित सीताराम जी का मंदिर तथा कल्याण जी महाराज का जो मंदिर है वो 300 वर्ष पुराना मंदिर दर्शनीय और प्रमुख है।
डीग में ही आदि बद्री तीर्थ है। यहाँ श्री बद्री नारायण तपस्थली कहलाती है। पास में ही सेव गांव है, जहाँ सौगंधी शिला स्थित है। यहाँ एक मंदिर में नारायण और दोनों तरफ चंद्र एवं कुबेर स्थापित हैं। डीग में इंद्रौली गांव भी स्थित है। इस स्थान पर देवराज इंद्र ने भगवान कृष्ण की कृपा प्राप्त की। यह राधा जी की सखी इंदुलेखा जी का गांव है। इसमें इंदुलेखा, निकुंज, इंदुकूप तथा इंद्रकुंड आदि स्थित हैं। अगर मेलों की बात की जाए, इस क्षेत्र के जो प्रमुख मेले हैं तो सबसे पहले डीग है। जिला डीग में जवाहर प्रदर्शनी एवं पशु मेला दर्शनीय है। कामा में दशहरा मेला प्रसिद्ध है। कुम्हेर में कुम्हेर में हरियाली तीज धूमधाम से मनाई जाती है और जनूथर में गणगौर मेला दर्शनीय है। और जो हुरंगा नृत्य है, यह डीग में होली के अवसर पर किया जाने वाला प्रसिद्ध नृत्य है। तो हुरंगा नृत्य आपको ध्यान में रखना है, डीग में होली के अवसर पर किया जाने वाला प्रसिद्ध नृत्य। अगर प्रमुख तीर्थ स्थलों की बात की जाए इस क्षेत्र में तो परमदरा या फिर प्रमोदना नाम से इसको जाना जाता है। इस स्थान का प्राचीन नाम प्रमोद वन है। यह स्थल भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाओं की मधुरिया तथा आनंद से ओतप्रोत है। यहाँ कृष्ण कुंड विशेष रूप से दर्शनीय है। आदि बद्री, यह श्री बद्री नारायण की तपस्थली कहलाता है। बूढ़े बद्री आदि बद्री से कुछ दूर स्थित पर्वत पर बूढ़े बद्री नारायण विराजमान हैं। इसके अलावा कामवन के तीर्थ, कामवन को आदि वृंदावन भी कहा जाता है। यहाँ श्री वृंदा देवी विराजती हैं। इसे काम्यक वन भी कहते हैं। पांडवों ने यहाँ अज्ञातवास किया तथा आज भी पांचों पांडवों की मूर्तियाँ यहाँ पर स्थापित हैं। इसके अलावा विमल तीर्थ है। इसे तीर्थराज विमलेश कहा जाता है। यहाँ विशाल क्षेत्र में पहले विमल कुंड परिसर में एक पक्का जलकुंड है। इस तीर्थ के चारों घाटों पर चारों वैष्णव संप्रदायों के मैत एवं मंदिर बने हुए हैं। इसके अलावा जुरहरा है। यहाँ की रामलीला सवारी व नगर की रथ यात्रा प्रसिद्ध है। तो रामलीला सवारी, जुरहरा, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा डीग के जो जलमहल हैं, ये अपनी उत्कृष्टता और शिल्प कार्य के लिए बहुत ही उत्कृष्ट महल हैं। डीग, जो कि डीग जिले में स्थित हैं। डीग मत्स्य संघ का एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक नगर है। यह नगर भव्य जल महलों के लिए प्रसिद्ध है, जो कि समतल जमीन पर बने हुए हैं। डीग को जल महलों की नगरी भी कहा जाता है। डीग के जल महलों का निर्माण लगभग 1725 30 25 से 30 के मध्य में इसकी शुरुआत की गई थी।
जो बदन सिंह जाट थे उनके द्वारा शुरुआत की गई थी, जो कि चूड़ामन के भतीजे थे और इसका जो निर्माण है वो पूर्ण तरीके से निर्माण 1755 से सत्रह के मध्य में हो गया था, जो कि महाराजा सूरजमल जाट द्वारा करवाया गया था। तो तारीख नहीं आएगी क्योंकि तारीखें बहुत स्पष्ट नहीं हैं, बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये समय था जिस समय पर डीग के जल महलों का निर्माण शुरू हुआ था और इस समय तक आते आते इनका निर्माण पूरा हो गया था। इसके अलावा डीग के जल महलों में सबसे बड़े व भव्य महल उसमें गोपाल महल प्रसिद्ध है, तो आपको ध्यान में रखना है गोपाल भवन जो कि डीग के जल महलों में ही स्थित है। मैंने आपको बताया याद करने का तरीका कि ज़्यादातर नाम कृष्ण भगवान के नाम पर ही हैं, तो गोपाल भवन हो गया। इसके अलावा केशव भवन है, कृष्ण भवन है, नंद भवन है, सूरज भवन है तथा सावन भादों के महल यहाँ पर प्रमुख हैं। तो सावन भादों पर भी प्रश्न आ जाता है, जो कि सावन भादों महल डीग में स्थित है। इसके अलावा ये कुम्हेर दुर्ग है, जो कि अभी काफ़ी खंडर जैसा हो गया है। कुम्हेर दुर्ग का जो पुराना नाम है वो कुबेरपुर था तथा कुंभा नामक जाट ने इस गांव को बसाया। 1724 ईस्वी में महाराजा बदन सिंह के शासनकाल में राजकुमार सूरजमल ने कुम्हेर दुर्ग बनवाया था। इसके अलावा अकबर कालीन कोश मीनार है, जो कि कामाडीग के बीच में स्थित है। इसके अलावा धर्मराज का कुआं, यह भी कामाडीग में स्थित है। मंदिरों की बात करें तो जिसमें प्रमुख मंदिरों में से खांडेराव होलकर मंदिर, गंगरासोली कुम्हेर में लाल पत्थरों से बना यह मंदिर स्थापत्य कला का बेजोड़ नमूना है। इसके अलावा गोकुल चंद्रमा मंदिर, वाकामेश्वर महादेव मंदिर, यह कामाडीग में स्थित हैं। डीग से दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस गुजरता है। इसके अलावा एनसीआर क्षेत्र में अलवर, भरतपुर, खैरथल, डीग और कोटपूतली, बहरोड़ आते हैं। मुर्रा भैंस का ये जो प्रजनन केंद्र है कुम्हेर में है, ये आपको ध्यान में रखना है। डीग, कुम्हेर, कामा तथा भरतपुर जिलों का क्षेत्र, इसको हम ब्रज क्षेत्र के नाम से जानते हैं। डीग, कुम्हेर वे कामा को छोड़कर जो शेष डीग जिले की तहसीलें व अलवर जिला, वो सब मेवात क्षेत्र कहलाता है। तो आपको ब्रज क्षेत्र और मेवात क्षेत्र का अंतर पता होना चाहिए कि कौन सा क्षेत्र ब्रज क्षेत्र में है और कौन सा मेवात क्षेत्र में है। इसके अलावा बंसी पहाड़पुर ग्राम पंचायत में प्राचीन समय में गरुड़ भगवान का मेला लगता था और यहाँ प्रतिवर्ष कार्तिक माह में लगता है। इसके अलावा गंगा दशहरा मेला कामा में लगता है, जो कि प्रसिद्ध है। देश का एकमात्र लक्ष्मण जी का जो मंदिर है वो भी कामा में स्थित है। राजस्थान में जुरहरा रामलीला जो कि सर्वाधिक प्रसिद्ध है। अलवर और डीग क्षेत्र में बमरसिया नृत्य भी प्रसिद्ध है। इस नृत्य में एक बड़े नगाड़े का प्रयोग किया जाता है। वल्लभ संप्रदाय से संबंधित गोकुल चंद्र मंदिर कामा में स्थित है। भोजन थाली मेला भाद्रपद शुक्ल पाँच को कामा में भरता है। बंसी पहाड़पुर ग्राम पंचायत में प्राचीन समय में गरुड़ भगवान का मेला लगता है। यह प्रतिवर्ष कार्तिक माह में लगता है।
यहाँ पर प्रमुख व्यक्तियों में बात की जाए तो ये हैं श्री स्वामी हरिदास महाराज। इनका जन्म डीग जिले में हुआ। हरिदास महाराज ने ध्रुपद हो गया, धमार हो गया, त्रिवट हो गया तथा चतुरंग हो गया, इन कलाओं में आदि आयाम आदि को नए आयाम दिए थे। वल्लभ संप्रदाय के मंदिरों में आज भी परंपरागत ध्रुपद धमार गायन की परंपरा है। तो इनकी विशेषता गायन में थी, जो कि गायन की ये शैलियाँ होती हैं, इनमें इनकी परंपरागत इनका इनकी पूर्णता थी। इसके अलावा तानसेन जैसे सुप्रसिद्ध गायक उनके शिष्य थे। ध्रुपद की रचना करके उन्होंने अपना स्थान अमर बना लिया था तथा सम्राट अकबर भी उनकी संगीत विद्या से प्रभावित थे। तो आपको ध्यान में रखना है प्रमुख व्यक्तित्व में स्वामी हरिदास, जिनका जन्म डीग जिले में ही हुआ था, जो कि अपनी गायन विद्या के लिए प्रसिद्ध थे। इसके अलावा महाराजा सूरजमल पैनोरमा 26 अगस्त 2023 को राजस्थान के मुख्यमंत्री ने डीग में महाराजा सूरजमल पैनोरमा बनाने के लिए वित्तीय स्वीकृति प्रदान की है। इसके अलावा रामदयाल शर्मा हैं, इन्हें वर्ष 2022 का पद्मश्री पुरस्कार कला के क्षेत्र में प्रदान किया गया और इनका संबंध समई गांव डीग से है। तो समई गांव डीग के रहने वाले श्री रामदयाल शर्मा जी को पद्मश्री पुरस्कार कला के क्षेत्र में मिला हुआ है। इसके अलावा सफ़ेद संगमरमर की मूर्तियां बनाने का काम डीग जिले की सीकरी व कामा तहसीलों में होता है। सन उन्नीस में डीग गोलीकांड भरतपुर के महाराजा मानसिंह की मृत्यु के कारण राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री शिवचरण माथुर जी ने 23 फरवरी उन्नीस को इस्तीफा दे दिया था इस गोलीकांड की वजह से। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने एक महत्वपूर्ण जिले डीग को यहाँ पर समझा है। तो अगर आप इतना कर लेते हैं तो अगर डीग जिले से संबंधित कोई भी प्रश्न आएगा तो मुझे लगता है कि आप उसको आसानी से हल कर सकते हैं और इससे आपकी राजस्थान की जो समझ है वो भी इसको पढ़ने के बाद बढ़ेगी। तो आज का जिला था डीग। तो चलिए मिलते हैं अगले ही Rajasthan Jila Darshan में नए किसी जिले के साथ। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
साथियों प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें जिससे आपकी कोई क्लास मिस न हो।
PhadO OnlinE आपका बहुत बहुत धन्यवाद।